हेलो फ्रेंड्स, बहुत दिनों बाद अपने गार्डन में कुछ हैवी वर्क किया है मैंने। नहीं तो अभी तक जितने भी विंटर प्लांट थे वो अच्छी फ्लावरिंग कर रहे थे, छोटे मोटे काम करने होते थे, लेकिन अब कुछ दिनों बाद मैं अभी बीच में काफ़ी बिज़ी रही तो मैं गार्डन में ज़्यादा वक्त नहीं दे पाई, तो अब सारा काम मुझे एक साथ करना पड़ रहा है। विंटर जाने को है, ऑलमोस्ट चली ही गई है। हमारे यहाँ तो गर्मी भी पड़ने लगी है, फरवरी आधी निकल चुकी है। और ये कुछ, ये जो मेरे लोटस के प्लांट हैं, इनमें आप देख सकते हैं, इनमें कुछ कुछ लीव्स डोरमेंसी से बाहर आ रहे हैं। एक तो एक दो स्प्राउटिंग भी दिख रही है मुझे। ये चुकंदर के पौधे हैं मेरे इसमें, ये देखिए नीचे चुकंदर भी लगे हुए हैं। तो आज मैं जा रही हूँ अपने गार्डन में कुछ वर्क निपटाने, थोड़े छोटे मोटे काम हैं जिनको मैं निपटा लेती हूँ। कुछ काम मैं कर चुकी हूँ लेकिन उनको मैंने आपके साथ शेयर नहीं किया। मैं खाली आपको बता दूँगी कि मैंने ये ये काम किए हैं, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है और मैं सारी चीज़ें रिकॉर्ड कर भी नहीं पाती हूँ। देखिए यहाँ पे मेरे गेंदे के प्लांट लगे हुए थे जो अब डेड हो चुके थे, उनमें फ्लावरिंग नहीं हो रही थी, तो उनको मैंने हटा के ये प्लांट डेजी का लगा दिया था, तो इसमें भी फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। ये गुलाब में मैंने कुछ दिनों पहले थोड़ा सा फर्टिलाइज़र ऐड किया था, तो इसमें स्प्राउटिंग हो रही है। और गेंदे के जो मेरे फ्रेंच मैरीगोल्ड के प्लांट थे वो सारे ही फ्लावरिंग दे दे के थक चुके थे, इतनी सारी फ्लावरिंग हुई उसमें क्योंकि मैं आपको बता नहीं सकती। तो अब मैंने उनको हटा दिया है। ये धनिए में भी बीज पड़ गए हैं और ये दोबारा से गेंदे उगने लगे। ये कुछ फ्लावर मैंने डाल दिए थे तो इनमें से दोबारा से फ्लावरिंग होनी स्टार्ट हो गई है, बड आ चुकी है इनमें। और ये किचन वेस्ट जो भी मैंने इसमें इन कट्टों में मैंने भर के रखे हुए थे, वो तीन से चार कट्टे थे, वो सारे ही किचन वेस्ट कम्प्लीटली बन चुका था, तो मैंने उनको धूप में निकाल के रख दिया। आइए आपको दिखाती हूँ कि कितना अच्छा किचन वेस्ट तैयार हुआ है। इसमें आपको कोई भी चीज़ दिखाई नहीं दे रही है, सारा ही डिकम्पोज हो गया है। तो इनको सबको अब मैं यूज़ कर लूँगी। ये जो जो भी हमारी ये टंकियों में जो जिसमें मैरीगोल्ड लगे हुए थे, इन्होंने काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग दी है, तो जितना भी उसमें फर्टिलाइज़र था सभी एब्जॉर्ब कर लिया होगा। तो मैं अब उनको उसमें से थोड़ी सी मिट्टी हटा के ये वाली मिट्टी उसमें ऐड कर दूँगी। एक काफ़ी रिच फर्टिलाइज़र है इसमें जो अपना किचन से बना हुआ होता है, तो मैं सब थोड़ा थोड़ा सारे गमलों में ऐड कर दूँगी। और कुछ नए प्लांट भी लगाने उनके लिए भी मैं इस मिट्टी को बचा के रखूँगी। और जो मोटा मोटा किचन वेस्ट बचा हुआ था वो मैंने फिर से इसमें थर्माकोल के बॉक्सेस में भर दिया। ये देख रहे हैं आप कितनी अच्छी मिट्टी बनी हुई है। जो मोटे मोटे बचे हुए थे ये मैंने एक आध कट्टों में जो सही से डिकम्पोज नहीं हुआ था उनको मैंने इसमें भर दिया है और ऊपर से ढक देंगे, अच्छे से मिट्टी से कवर कर देंगे।
और एक प्लांट मैंने रिपोर्ट भी कर लिया है डेजी का, इसको मैंने कटिंग से लगाया था। ये देखिए इसी तरीके के ये मैं फ्रेंच मैरीगोल्ड है, आप अभी इसके बीज कलेक्ट करके भी रख सकते हैं। बहुत से विंटर फ्लावर है जो अब बीज कलेक्ट करने की कंडीशन में आ गए तो हम उनको कलेक्ट करके रख सकते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से सूख गए हैं। और कुछ पौधे मैंने हटा भी दिए हैं इसके फ्रेंच मैरीगोल्ड के, क्योंकि वो ड्राई हो चुके थे। पालक में भी सीड हो चुके हैं तो मैं पालक में इस बार वाटरमेलन या फिर मस्क मेलन लगाऊँगी इस वाली टंकी में। तो जब तक कि इसके सीड पक नहीं जाते तब तक तो इनको हटा नहीं सकते, तो लेकिन जब पालक के सीड पक जाएँगे तो उनको भी हटा देंगे। और इसमें भी मैंने मैरीगोल्ड के प्लांट हटा के, मिट्टी हटा के एक कट्टा पूरा किचन वेस्ट का मटेरियल इसमें अंदर दबा दिया है। पूरी टंकी में साइड साइड से मैंने पौधे से थोड़ा दूरी बनाते हुए किचन वेस्ट का पूरा एक कट्टा इसके अंदर मैंने भर दिया है। और ये पालक के सीड आप देख रहे हैं, ये मैं इंतजार कर रही हूँ कब ये पकेंगे, कब इनको हटाएंगे। और कुछ ज़रूरी कामों में ये डहलिया है मेरा, तो डहलिया में फ्लावरिंग हो चुकी थी, तो मैंने सारे डहलिया अलग अलग उसमें गमलों में लगे हुए थे, तो मैंने सबको एक साथ लगा दिया है। ये देखिए इसको मैंने कट कर दिया है, तो अब ये नई स्प्राउटिंग स्टार्ट हो गई है। जैसे कि ये है येलो वाला डहलिया है, ये इसमें भी ऊपर बहुत बड़ा येलो फ्लावर लगा हुआ था, तो ऊपर से मैंने फ्लावर को कट कर दिया था, तो आप नीचे से देख सकते हैं नए सूट निकल रहे हैं बहुत अच्छे। हो सकता है एक बार और फ्लावरिंग दे दे ये, अगर गर्मी बहुत तेज़ नहीं पड़ने लगी तो, क्योंकि अगर गर्मी बहुत तेज़ पड़ना स्टार्ट हो जाएगी तो हो सकता है ये फ्लावरिंग देने से पहले ही डेड हो जाए। तो लेकिन मुझे लग तो रहा है क्योंकि इसमें इसमें नई सूट निकलनी, जितनी भी डहलिया में मैंने कटिंग की है फ्लावरिंग के बाद, वो दोबारा से उसमें ब्रांचेस आ रही हैं। ये चार या पांच डहलिया आपको दिख रहे होंगे ये पा। और अब मैं आपको दिखाती हूँ, ये हमारा मालाबार स्पिंच है। इसमें भी इतनी सीड हो गए थे, इतने कि उनमें से पूरी छत गंदी हो रही थी, उसमें से सीड टपक रहे थे, पके हुए सीड जो ज़मीन पे गिर जा रहे थे, तो बहुत नीचे ना पूरा पिंक पिंक हो जाता था। बच्चे भी अपने कपड़े और हाथ गंदे करते हैं, उनको बड़ा मज़ा आता है इसमें से कलर निकालने में, इसके बीज में से। तो मैंने इसको पूरा कट करके कंपोस्ट में डाल दिया बनाने के लिए। देखिए चिली कितनी अच्छी भर के आई है। फ्रेंड्स, जब हम प्लांट्स पे ज़्यादा ध्यान नहीं देते ना तो बहुत अच्छा चलते हैं, और जिन प्लांट्स पे हम ज़्यादा ध्यान देते हैं ना वो मुझे लगता है कुछ ज़्यादा ही देखभाल के आदी हो जाते हैं, फिर उनको ज़्यादा देखभाल करनी पड़ती है। लेकिन जिनकी हम केयर नहीं करते वो मस्त चलते रहते हैं। तो ये चिली देखिए कितनी अच्छी लगी हुई है। सरसों का साग मैंने कई बार बना लिया, अब इसमें सीड हो गए हैं। और अब मैं आपको waterlily से भी थोड़ी सी अपडेट दे दूं। मेरे बहुत से सब्सक्राइबर हैं जिनकी डिमांड थी कि waterlily चाहिए, waterlily चाहिए। तो अभी मैं आपको हाल फिलहाल मैं waterlily का अभी का कंडीशन दिखा देती हूँ। और ये गुलदाउदी है, इसको भी मैंने फ्लावरिंग के बाद ट्रिम कर दिया है, तो नई ब्रांचेस निकल रही हैं। और ये सीड से लगाए हुए डहलिया हैं, आप देखिए इनमें कितने फ्लावर आ रहे हैं, कितने भर भर के फ्लावर आ रहे हैं अभी भी। ये दोनों ही प्लांट मैंने सीड से लगाए थे। देखिए साइज जरूर थोड़ा सा छोटा है फ्लावर का, लेकिन बहुत फ्लावर ये उसके सीड बन चुके हैं। हो सकता है मैं इनमें से सीड भी बना लूँ। और चलिए ये है waterlily की कंडीशन।
और ये है हमारा पिटूनिया, जो मैंने बाद में मेरे थोड़े से सीड बच गए थे तो मैंने उनको ऐसे ही स्प्रिंकल कर दिया था तो ये भी चल रहा है। मुझे लग रहा है ये फरवरी लास्ट तक, मार्च तक फ्लावरिंग देंगे। ये देखिए, पौधे बड़े हो रहे हैं। जब मैंने इनको स्टार्टिंग में लगाया था सर्दियों में तो इसमें एक भी बीज नहीं बना, एक भी पौधा नहीं लगा। और अब जाके जब सीज़न ऑफ़ होने पर है, तब देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ हो रही है इसकी। मुश्किल से एक या दो प्लांट बचा पाई थी मैं जब मैंने इसकी सीड लगाई थी। और अब देखिए अभी सीज़न ऑफ़ होने पर अपने आप ही ग्रोथ कर रहा है। और ये है waterlily, बहुत ही बुरी कंडीशन में है ये। मैंने इसमें से सबसे पहले तो मैं इसका कुछ ट्रीटमेंट करूँगी ताकि इसमें जो स्नेल हो गए हैं तो उनको मैं हटा सकूँ, उनके बाद मैं इनको रिपोर्ट करूँगी। और मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ, कई सब्सक्राइबर हैं जो मेरे डिमांड कर रहे हैं इनके ट्यूबर की या सीड की, तो जल्द ही मैं इनको ट्रीटमेंट करके इनका जितने भी सब्सक्राइबर हैं मेरे जो जिनको चाहिए मैं उनको मैसेज पास कर दूँगी कि आप जितने लोगों को चाहिए मैं उसी हिसाब से ट्यूबर अलग करके रख दूँगी, अदरवाइज़ मैं सारे ही रिपोर्ट कर दूँगी और जितने लोगों को चाहिए उतने मैं अलग निकाल दूँगी। तो पहले मैं इनका ट्रीटमेंट करूँगी, सारी मिट्टी चेंज करूँगी और इसको टब को साफ़ करके, ये देखिए अगर स्प्राउटिंग इसमें स्टार्ट हो जाती है, इसमें तो अभी फ़िश ने भी स्विमिंग करना स्टार्ट नहीं किया कर दिया, फ़िश भी हाइबरनेशन का मज़ा ले रही हैं अभी।
तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। अब अभी भी मुझे बहुत सारे काम करने हैं तो फिर कुछ और काम निपटा के अगली वीडियो में मिलती हूँ। और तब तक के लिए कीप gardening, बाय बाय।